नंबर पाँच सौ सड़सठ पर।
नमस्कार, गुड मॉर्निंग, सुप्रभात तमाम दर्शकों को। हर बार की भांति इस बार भी आपके सामने हाजिर हैं हम लेमन गुडमोर्निग शो में कई अखबारों की सुर्खियों को लेकर। कैसा रहा बीता दिन, क्या कुछ होना है आज के दिन, दिन भर की खबरों पर रहेगी हमारी पैनी नजर और खासकर उन खबरों पर जो दूसरे दिन के अखबारों के मुख्य पृष्ठ की बनती हैं सुर्खियाँ। तो फिलहाल आज के अखबारों की सुर्खियाँ क्या कहती हैं, ये जान लेने के लिए बढ़ते हैं अखबारों की ओर। तो पटल पर तो अखबार कई हैं, लेकिन हम शुरुआत करेंगे एनबीटी से। चूंकि, अ, मुख्य पृष्ठ की हेडलाइंस कहती है कीर्ति आजाद बीजेपी से हुए सस्पेंड। भारतीय जनता पार्टी का ऐसा सांसद जिसने अपने ही पार्टी के सांसद और वित्त मंत्री अरुण जेटली के खिलाफ मोर्चा खोला और ये मोर्चा खोलना भारी पड़ गया कीर्ति आजाद को। पार्टी ने उनके खिलाफ कड़ी कार्रवाई की है, उन्हें बाहर का रास्ता दिखा दिया गया है। बहरहाल सस्पेंशन के ऑर्डर के बाद कीर्ति आजाद अपने तेवर में नजर आए। उन्होंने कहा आगे आगे देखिए होता है क्या, और इस पूरी खबर पर हमारी नजर है। लेकिन अखबारों की जिस तरीके से, अ, सुर्खियाँ कहती है कि वित्त मंत्री अरुण जेटली पर खुलेआम करप्शन का आरोप लगाने वाले दरभंगा के सांसद कीर्ति आजाद को भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष अमित शाह ने बुधवार को पार्टी से निलंबित कर दिया। अमित शाह ने आजाद को लिखे पत्र में कहा कि पिछले कुछ महीने में आपने पार्टी नेताओं के खिलाफ टीवी और अखबारों में बयान देकर पार्टी का अनुशासन तोड़ा है। पार्टी नेताओं को शर्मिंदा करने के मकसद से आप विपक्ष दलों, विपक्षी दलों खास करके कांग्रेस और आम आदमी पार्टी से जाकर मिल गए और आपने संसद और सांसद के बाहर, खास करके संसद के बाहर ऐसा व्यवहार किया जो पार्टी के सदस्य के रूप में स्पष्ट रूप से अनुशासनहीनता और पार्टी विरोधी गतिविधि है। अपने निलंबन पर कीर्ति आजाद ने कहा कि यह दुर्भाग्यपूर्ण है, लेकिन आगे आगे देखिए होता है क्या।
कीर्ति आजाद का यह कहना कि आगे आगे देखिए होता है क्या, इस पर तमाम पार्टी प्रवक्ताओं के चेहरे पर ताले लग गए हो मानो। दिल्ली क्रिकेट एसोसिएशन में कथित भ्रष्टाचार का आरोप लगाते हुए पिछले रविवार को कीर्ति आजाद ने वो वीडियो बम मीडिया के सामने फोड़ा और उसमें कई तरह की अनियमितताओं को उन्होंने उजागर किया और खास करके रविवार को कीर्ति आजाद ने जेटली का नाम लिए बिना उन पर कड़ा हमला कर दिया। और खास करके आपको बता दें कि कीर्ति आजाद को जनता दल यूनाइटेड में आने का निमंत्रण दिया गया है। आजाद के निलंबन पर कांग्रेस के दिग्विजय सिंह ने कहा कि क्या अगला नंबर शत्रुघ्न सिन्हा का है? तो ऐसे में आपको बता दें कांग्रेस का यह निशाना है। जिस तरीके से कांग्रेस ने आजाद के सस्पेंशन पर निशाना साधते हुए कहा कि आज भ्रष्टाचार विरोध का मतलब भारतीय जनता पार्टी हो गया है। कांग्रेस के मीडिया प्रभारी रणदीप सुरजेवाला ने ट्वीट करते हुए तंज कसा, बीजेपी की हालत हो गई है कि या तो मेरे हिसाब से चलो या अपना रास्ता नापो। तो कुल मिलाकर बीजेपी का डबल चैलेंज, केंद्र में सत्तारूढ़ बीजेपी के सामने एक प्रकार से डबल चैलेंज खड़ा हो गया है। वित्त मंत्री अरुण जेटली के खिलाफ डीडीसीए मामले में अभियान चलाने वाले सांसद कीर्ति आजाद को पार्टी से सस्पेंड करने के बाद अब कीर्ति के पार्टी के खिलाफ मुखर होने की संभावना प्रबल होती नजर आ रही है। दूसरी तरफ राम मंदिर निर्माण मुद्दे पर भी विपक्षी पार्टियाँ उसे लगातार घेर रही हैं। हालाँकि भारतीय जनता पार्टी का कहना है कि वो अदालत, अदालती आदेशों का पालन करेगी। भारतीय जनता पार्टी के एक और सांसद शत्रुघ्न सिन्हा ने कीर्ति आजाद के समर्थन में अपना बिगुल बजा दिया है। आपको बता दें कि इसी के बाद कांग्रेस नेता दिग्विजय सिंह ने सवाल उठाया कि क्या शत्रुघ्न के खिलाफ भी पार्टी कोई कार्रवाई करेगी। शत्रुघ्न ने ट्वीट करके कहा कि आजाद आज के हीरो हैं, आज वो भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ रहे हैं। ये कहते हुए बेहद दुखी हूँ कि जिस पार्टी की अलग पहचान थी आज वो मतभेदी की पार्टी बन गई है, जहाँ वो वित्त मंत्री का की बात है। यह मुद्दा राजनीतिक रूप से लड़ा जाना चाहिए था, लेकिन कानूनी रूप से यह लड़ा जा रहा है। जैसा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि हमारे वित्त मंत्री को आडवाणी जी की तरह उदाहरण पेश कर साफ सुथरे होकर बाहर आना चाहिए। लेकिन इसी बीच हम अपने तमाम दर्शकों को बता दें, एक तरफ कीर्ति आजाद, तो अब भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ मोर्चा किसी और ने नहीं बल्कि भारतीय हॉकी फेडरेशन के पूर्व अध्यक्ष केपीएस गिल ने दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को एक पत्र लिखकर सनसनीखेज खुलासा किया है। उन्होंने आरोप लगाया है कि जब जेटली हॉकी इंडिया लीग के सलाहकार बोर्ड में थे तो उन्होंने अपनी बेटी सोनाली को हॉकी इंडिया का वकील नियुक्त किया था। अपने तमाम दर्शकों को हम बता दें, केंद्रीय वित्त मंत्री अरुण जेटली की बेटी सोनाली पेशे से वकील हैं।
और यही आरोप लगाया है भारतीय हॉकी फेडरेशन के पूर्व अध्यक्ष केपीएस गिल ने, जिन्होंने जिनका ये साफ तौर पर कहना है कि जिस समय वो अरुण जेटली इंडिया लीग के सलाहकार बोर्ड में, हॉकी इंडिया लीग के सलाहकार बोर्ड में थे, तो उन्होंने अपनी बेटी सोनाली को हॉकी के हॉकी इंडिया का वकील नियुक्त किया। हालाँकि हॉकी इंडिया के अध्यक्ष नरेंद्र बत्रा ने गिल के आरोपों का गलत बताया। तो कोई विपक्ष में जा रहा है अरुण जेटली के, तो कोई समर्थन में आ रहा है कीर्ति आजाद के। तमाम जो सिनेरियो तैयार हो रहा है वो पूरा का पूरा पॉलिटिकल है, लेकिन इस भारतीय जनता पार्टी खेमे से निकली विरोधी सुर क्या भारतीय जनता पार्टी को आने वाले दिनों में एक चुनौती साबित होगी, ये देखना दिलचस्प होगा। लेकिन आपको बता दें कि अरविंद केजरीवाल, कीर्ति आजाद कस, कीर्ति आजाद का कसूर था कि उन्होंने भ्रष्टाचार के खिलाफ आवाज उठाई और आज बीजेपी पूरी तरह से एक्सपोज हो गई है, बीजेपी करप्शन में डूबी हुई है। ये कहना अरविंद केजरीवाल का है, जो दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं और साथ ही साथ आम आदमी पार्टी के संयोजक। बहरहाल अगली खबर जिस तरीके से आज के अखबारों की सुर्खियाँ बनी हैं, उसमें तो सबसे बड़ी चीज हम आपको बता दें कि राम मंदिर पर बढ़ी सियासत, सियासी मचमच। तरीके से आपको बता दें कि अयोध्या में राम मंदिर बनाए जाने को लेकर एक, एक और विश्व हिंदू परिषद की ओर से चलाए जा रहे अभियान पर जहाँ बहुजन समाज पार्टी सुप्रीमो मायावती उत्तर प्रदेश सरकार को घेर रही है, तो वहीं बुधवार को केंद्र सरकार इसके समर्थन में दिखाई दी। संसदीय कार्य मंत्री वेंकैया नायडू ने यह कहते हुए मुद्दे को हवा दे दी कि सभी देशवासी राम मंदिर चाहते हैं। नायडू ने शीतकालीन सत्र को लेकर मीडिया से बातचीत के दौरान ये बातें कही। केंद्रीय मंत्री वेंकैया नायडू का बयान ऐसे वक्त पर आया है जब अयोध्या में विश्व हिंदू परिषद की ओर से राम मंदिर निर्माण के लिए पत्थर लाने की बात कही जा रही है। जनता दल यूनाइटेड सांसद ने उठा, जनता दल यूनाइटेड ने के सांसद ने यह उठाया मुद्दा। बुधवार को राज्यसभा राज्यसभा की कार्यवाही शुरू होते ही जनता दल यूनाइटेड के नेता केसी त्यागी ने अयोध्या में प्रस्तावित राम मंदिर के निर्माण के लिए पत्थर पहुँचाने और उन्हें तलाशने, तराशने का मुद्दा उठाया। उन्होंने कहा कि अयोध्या में सांप्रदायिक तनाव फैलाया जा रहा है। इस पर सरकार ने कहा कि वो इस मामले में अदालत के आदेशों पर निर्भर करती है। तो कुल मिलाकर राम मंदिर निर्माण करने की बात जो निकलकर सामने आई है, उस पर राज्यसभा में भी जो गहमा गहमी का माहौल है वो देखा गया। और अपने हम तमाम दर्शकों को बता दें कि संसद के दोनों सदनों में शीतकालीन सत्र चल रहा था।
और ये सत्र हंगामे की भेंट चढ़ गया। किसी तरह का कोई भी ऐसा विधेयक वहाँ पारित नहीं हो पाया जो जनहितार्थ के स्वरूप बनाया गया था। सोशल मीडिया पर नजर, मुख्यमंत्री अखिलेश यादव जो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं, उन्होंने राम मंदिर पर बढ़ रहे विवाद पर संज्ञान लेते हुए निर्देश दिया है कि अयोध्या में किसी भी तरह के विवाद को हवा न मिले। सोशल मीडिया पर भी नजर रखने की हिदायत दी गई है। और वहीं भारतीय जनता पार्टी के सांसद योगी आदित्यनाथ ने कहा कि अयोध्या में 1990 से पत्थर लगातार पहुँच रहे हैं और उनको तराशे जाने का काम बदस्तूर जारी है। योगी आदित्य राज आदित्यनाथ ने कहा कि अयोध्या में राम मंदिर था और राम मंदिर है। तो एक बार फिर राम मंदिर का मामला सुर्खियों में चल रहा है। समाजवादी पार्टी, सपा, बसपा और कांग्रेस के सदस्यों ने केसी त्यागी का समर्थन किया। बसपा नेता मायावती ने कहा कि अगर अयोध्या में कुछ भी गैरकानूनी तरीके से हो रहा है तो उसे रोकना सरकार, उसे रोकना उत्तर प्रदेश सरकार की जिम्मेदारी बनती है, लेकिन उत्तर प्रदेश सरकार पूरी तरीके से फेल हो चुकी है। उन्होंने कहा कि अपने कार्यकाल में हमने कभी भी ऐसे गतिविधियों को पनपने नहीं दिया। तो कुल मिलाकर राम मंदिर का मामला आज के अखबार की सुर्खी। अगली खबर, मुंबई और आसपास के क्षेत्रों में लगा 10 का गिरा पारा और 10 डिग्री के आसपास कई इलाकों में तापमान पहुँचा है। गुलाबी सर्दी में कपकपाने लगे हैं मुंबई कर। आर्थिक राजधानी मुंबई से यह खबर निकलकर आ रही है। वैसे तो समूचा उत्तर प्रदेश कड़ाके की ठंड की चपेट में है, लेकिन अब ये ठंड का जो गुबार है वो आर्थिक राजधानी तक जा पहुँचा है, जहाँ गुलाबी सर्दी में कपकपाने लगे हैं मुंबई कर। उत्तर भारत में पड़ने वाली कड़ाके की ठंड का असर बुधवार को मुंबई पर भी दिखा, जब सुबह उठने के बाद लोग कपकपी से हिलने लगे। यहाँ पारा लुढ़क कर तकरीबन 11.6 डिग्री सेल्सियस से नीचे आ गया। दो दिन से ठंड का असर लगातार बढ़ रहा है, लेकिन बुधवार को सुबह लोगों ने इतना अनुमान नहीं लगाया था कि मुंबई जहाँ ठंड का असर होता ही नहीं, वहाँ इतनी जोरदार ठंड पड़ेगी। तो लोगों को स्वेटर और शॉल निकालने के लिए बाध्य होना पड़ रहा है। खास करके मुंबई परिसर में कई स्थानों पर पारा 10 डिग्री सेल्सियस तक जा पहुँचा और कई सालों के बाद इतने बड़े पैमाने पर आर्थिक राजधानी मुंबई में ठंड का माहौल देखने को मिल रहा है। मौसम विभाग के अनुसार मुंबई में ठंड बढ़ने का कारण उत्तर भारत की तरफ से आ रही सर्द हवाएँ हैं। साल उन्नीस सौ उनचास में मुंबई का न्यूनतम तापमान 10.6 डिग्री सेल्सियस पर पहुँचा था और उसके बाद साल 2011 में ये 11.4 डिग्री सेल्सियस तक पहुँचा था। मौसम विभाग के उप महानिदेशक कृष्णानंद हुसालिकर के अनुसार अभी पारा और कम हो सकता है, जिससे ठंड और भी बढ़ सकती है। तो मुंबई करों के लिए यह खबर है कि गुलाबी ठंड का आप लुत्फ जरूर उठाएँ, लेकिन लगातार गिर, गिर रहे पारे से भी आप बचें, चूंकि ठंड बढ़ने के साथ ही लोगों का स्वेटर खरीदने के लिए दुकानों पर लगातार भीड़ दिखाई देने लगी है। खासतौर पर मुंबई के छत्रपति शिवाजी टर्मिनस के बाहर फुटपाथ पर स्वेटर बेचने वाले ग्राहकों का इंतजार करते दिखाई दिए और इक्के दुक्के ग्राहक जिन्हें मुंबई से बाहर जाना होता है वो खरीदारी के लिए उसी दुकानों पर जाकर स्वेटर खरीद रहे हैं। तो खासकर आपको बता दें कि एमएमआर रीजन के ग्रामीण क्षेत्र खासकर ठाणे, नवी मुंबई, कल्याण, नालासोपारा, वसई, विरार जैसे क्षेत्रों में पारा 10 डिग्री सेल्सियस के नीचे जा पहुंचा है और इन इलाकों में इन इलाकों से मुंबई ड्यूटी करने आने वालों को स्वेटर की अधिक आवश्यकता पड़ रही है। सुबह और शाम चलने वाली तेज हवाओं से ठंड का असर अधिक बढ़ जाता है। ट्रेनों को, ट्रेनों में यात्रा करने वाली या, यात्रियों को लोकल के पंखे और खिड़की बंद करके यात्रा करते देखा जा रहा है। तो कुल मिलाकर ठंड का गुबार आर्थिक राजधानी मुंबई में। अगली खबर, सलमान खान की रिहाई के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट जाएगी महाराष्ट्र सरकार। दबंग खान से संदर्भित ये खबर है। मुंबई के साल 2002 के हिट एंड रन मामले में फंसे सलमान खान को भले ही न्यायालय ने बरी कर दिया, लेकिन अब सरकार सलमान खान के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाएगी। तो महाराष्ट्र सरकार ने बुधवार को बॉम्बे हाई कोर्ट को जानकारी दी कि उसने साल 2002 के हिट एंड रन मामले में बॉलीवुड अभिनेता सलमान खान से बरी करने के फैसले को हाई कोर्ट में चुनौती देने का फैसला किया। राज्य सरकार ने हाई कोर्ट को बताया कि न्यायमूर्ति ए आर जोशी द्वारा सलमान खान को बरी करने के फैसले के खिलाफ अपील करने के लिए हाई कोर्ट में विशेष अनुमति याचिका यानी एसएलपी दायर करने का निश्चय राज्य सरकार ने किया है। निचली अदालत ने इस मामले में सलमान खान को पांच साल की सजा सुनाई थी, जिसे न्यायमूर्ति जोशी की पीठ ने पूरी तरीके से पलट दिया। तो हम आपको बता दें एक बार फिर, साल 2002 में हिट एंड रन का मामला आता है, उसके बाद सलमान खान के ऊपर आरोप लगता है, मामला न्यायालय में पहुंचता है। वहां पर जो अधिवक्ता है वो अपनी दलील देते हैं। एक तरफ सरकारी वकील जो सलमान खान को सजा दिलाने के लिए प्रतिज्ञाबद्ध दिखाई देते हैं, तो दूसरी तरफ सलमान खान के बचाव में उनके वकील कोर्ट के समक्ष दलील पेश करते हैं और अंतत्वागत्वा एक अदालत जो सलमान खान को पांच साल की सजा सुनाती है, सारी व्यवस्था की जाती है कि सलमान खान इस रास्ते से इस जेल पहुंचेंगे और उसी समय एक और कोर्ट ऊपरी अदालत का एक फैसला आता है जिससे सलमान खान को पूरी राहत देते हुए उन्हें जमानत दे दी जाती है और आगे चलने के बाद हाईकोर्ट में सलमान खान को पूरी तरीके से बाइज्जत बरी कर दिया जाता है। और अब राज्य सरकार, सरकार कहीं ना कहीं से सलमान खान के मामले में लकीर पीटती दिखाई दे रही है। काश कि सलमान खान के खिलाफ जिस समय एफआईआर दर्ज की गई थी उस समय जांच एजेंसियों ने सही तरीकों से तथ्य जुटाकर कोर्ट के समक्ष पेश किया होता तो शायद इसका निर्णय कुछ और आता। लेकिन देखने वाली बात यह होगी कि अब सलमान खान के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाने वाले महाराष्ट्र सरकार के हाथों क्या लगता है। अगली खबर, सरकार डांस बार खोले जाने के पक्ष में नहीं है। खबर आर्थिक राजधानी मुंबई से है। नागपुर में शीतकालीन सत्र के दौरान आपको बता दें कि ये उल्लेख करते हुए महाराष्ट्र सरकार डांस बार फिर से खोले जाने के पक्ष में नहीं है। मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने बुधवार को विधानसभा में कहा कि सरकार इसके लिए नए नियम बना रही है। डांस बार के लिए 18 नए नियम में बार डांसरों को रुपए दिखाने की अनुमति नहीं होगी और प्रत्येक डांस बार में सीसीटीवी कैमरे लगाना अनिवार्य होगा, जिसका फुटेज सीधे सीधे पुलिस कंट्रोल रूम में उपलब्ध कराना जरूरी होगा। देवेंद्र फडणवीस ने विधानसभा में यह कहा कि राज्य में अपराध दर में जबरदस्त गिरावट आई है। विपक्षी कांग्रेस और एनसीपी के सभी सदस्यों ने फसल कर्ज छूट में सरकार की नाकामी के खिलाफ वॉकआउट कर दिया। तो यह मामला डांस बार से संदर्भित है। सरकार डांस बार मालिक डाल डाल तो राज्य सरकार पात पात। आपको बता दें कि सुप्रीम कोर्ट ने कड़ी फटकार लगाई, जिसके बाद महाराष्ट्र सरकार कहीं ना कहीं से नरम रुख अख्तियार करते नजर आई। लेकिन फिर भी जो तरीका है वो यही है कि डांस बारों में यदि सीसीटीवी कैमरे लगाए गए और उसका सीधे-सीधे संपर्क पुलिस कंट्रोल रूम से स्थापित किया गया तो आने वाला दिन bar dance, dance bar, dance bar मालिकों के लिए कैसा होगा, इसका अंदाजा लगाया जा सकता है। इसके अलावा आपको बता दें, आर्थिक राजधानी मुंबई के बहुचर्चित हेमा उपाध्याय मर्डर केस में एक अपडेट है। डबल मर्डर केस में नया खुलासा, कला से बताया कत्ल का नुस्खा। बहुचर्चित हेमा उपाध्याय हत्या मामले में हेमा के पति चिंतन उपाध्याय से लगातार पूछताछ कर रही है मुंबई पुलिस और उस पूछताछ के दौरान कई सनसनीखेज खुलासे सामने आ रहे हैं। मुंबई पुलिस के सूत्रों के अनुसार चिंतन ने पत्नी हेमा और उसके वकील की हत्या की साजिश रची। यही नहीं, उसने इस काम के लिए भाड़े पर लिए गए हत्यारों के लिए विस्तार कुल मिलाकर जो योजना है वो सुनियोजित तरीके से बनाई गई है और इसे पूरी तरीके से प्री प्लान करके एक ऑर्गेनाइज्ड क्राइम कहें तो कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। और ये हत्या की वजह गुजारा भत्ता के लिए हेमा की बढ़ती मांग को खत्म करना था, ये खुलासा चिंतन ने किया है। दोनों के बीच तलाक की प्रक्रिया साल 2010 में प्रारंभ हुई। चिंतन और हेमा की हम बात कर रहे हैं, चिंतन उपाध्याय। कुल मिलाकर पुलिस के मुताबिक हत्यारे को 22 लाख रुपए देने की बात तय की गई थी और ड्राइंग के जरिए हत्या के बारे में विस्तार से जानकारी देने वाले स्टोरी बोर्ड्स अभी बरामद किए जाने बाकी हैं। हालाँकि कला के जरिए कत्ल का तरीका बताया जाना ये पहली बार देखने को मिल रहा है। इस पूरे मामले की जांच इसके चिंतन उपाध्याय तक तब पहुंची जब हेमा के रिश्तेदारों ने हत्या में उसके शामिल होने की बात कही। हेमा के चचेरे भाई दीपक प्रसाद ने खुलासा किया कि चिंतन ने हेमा को मारने की धमकी दी थी और विद्याधर उसका करीबी था। कलाकार चिंतन को सोमवार रात को पूछताछ के लिए बुलाया गया और बाद में उसे मंगलवार को गिरफ्तार कर कोर्ट में पेश किया गया, जहां से पुलिस कस्टडी में भेजा गया है चिंतन को। और लगातार पुलिस इंट्रोगेशन कर रही है कि इस डबल मर्डर केस में और क्या-क्या ऐसे चीजें हैं जो अब तक सामने निकलकर नहीं आ पा रहे हैं। दोपहर के सामना पर हम एक बार गौर करेंगे। बोट पार्टी बैन मामला नए साल से संदर्भित है। नए साल का जश्न मनाने वाले इस बार भी समुद्र के अंदर बोट पार्टी का लुत्फ नहीं उठा पाएंगे। समुद्र मार्ग से होने वाले आतंकी खतरों को भांपते हुए पुलिस ने इस बार भी बोट पार्टी पर बैन लगा दिया है। इस आशय का परिपत्रक जल्द ही बोट एसोसिएशन को पुलिस द्वारा सौंपा जाएगा। तो आज का दिन गुरुवार का दिन है और आज का दिन ईदे मिलाद, कुल मिलाकर ईदे मिलादुन्नबी त्योहार से लेकर रविवार तक सरकारी और निजी कार्यालयों में चार दिन का अवकाश घोषित किया गया है और ऐसे में घुमक्कड़ लोगों के लिए ये चार दिन की चांदनी के समान दिखाई दे रहा है। और खास करके क्रिसमस, नया साल, ईद, इस तरह के त्योहार और ऐसे में तमाम लोग अपनी अपनी तैयारी में लगे हुए हैं, लेकिन मुंबई पुलिस ने कहीं ना कहीं से उन्हें निराश किया है। बोट पर पार्टी मनाने से मना किया है, चूंकि आतंकी हमले समुद्री मार्ग से ज्यादा होने के इनपुट्स लगातार गुप्तचर विभाग द्वारा गृह मंत्रालय को मिल रहे थे और इसी कारण ये फैसला लिया गया। एक बार हम दोपहर के सामना के संपादकी पर गौर करेंगे। आप देख सकते हैं ये दोपहर का सामना की संपादकी है, व्यर्थ की बलि।
हिंदू, हिंदुस्तानी सेना के पास होने वाले हवाई जहाजों का बेड़ा एक बार फिर चर्चा में है। राजधानी दिल्ली में मंगलवार को हुई हवाई जहाज़ दुर्घटना में बीएसएफ अर्थात सीमा सुरक्षा बल के 10 जवानों की दुर्भाग्यपूर्ण तरीके से मौत हो गई। दिल्ली से रांची के लिए निकाले एक हेलीकॉप्टर की मरम्मत करने के लिए इंजीनियर सहित निकले चार्टर्ड हवाई जहाज़ में ही दोष था, जिसके कारण ये हादसा हुआ। हवाई जहाज़ सुबह नौ बजकर पैंतालीस मिनट के आसपास हवाई जहाज़ ने उड़ान भरी और सिर्फ़ पाँच मिनट में ही वो धराशायी हो गया। विमान के पायलट कैप्टन भगवती प्रसाद भट्ट ने अपनी मौत को सामने देखते हुए भी जिस तरह की तत्परता दिखाई, उसके लिए उनकी जितनी प्रशंसा की जाए कम है। दिल्ली के भीड़भाड़ इलाके में हवाई जहाज़ नहीं गिरेगा, इसका ख्याल रखते हुए कैप्टन भट्ट ने उस हवाई जहाज़ को निर्जन क्षेत्र की ओर मोड़ दिया, जिसके कारण हवाई अड्डे के आसपास के निवासियों पर आने वाला संकट दूर हो गया। बहुत बड़ी जनहानि इससे टल गई, लेकिन हवाई जहाज़ में बैठे दस जवानों को अपनी जान गंवानी पड़ी। तो हवाई हादसे के बाद पुराने हुए इस हवाई जहाज़ की उम्र और उसकी तकनीकी दोष पर सवाल उपस्थित किया गया। जहाज़ करीब 30 साल पुराना था। तो कुल मिलाकर इसके, इस पूरी खबर की पोस्टमार्टम आप आसानी से दोपहर के सामना के संपादकीय में देख सकते हैं। अगली खबर, हर महिला कोच के सामने होगा सीसीटीवी कैमरा। आर्थिक राजधानी मुंबई की लाइफलाइन कहे जाने वाले लोकल ट्रेन से संदर्भित ये खबर है। और दिल्ली में तीन साल पहले 16 दिसंबर को हुए निर्भया गैंगरेप के बाद अब निर्भया के नाम पर महिलाओं की सुरक्षा के लिए बनाए गए फ़ूड फंड का इस्तेमाल होने जा रहा है। मुंबई के उपनगरीय स्टेशनों पर महिला coach, ladies waiting room, toilets के सामने जल्द ही निर्भया फंड के खर्चे से सीसीटीवी कैमरे लगाने का निर्णय लिया गया है। सीसीटीवी सीसीटीवी कैमरे लगने वाले हैं और इसके लिए ए वन, ए टू और बी क्लास के प्रत्येक स्टेशन के लिए 50 लाख रुपए का फंड मंजूर किया गया है। सीसीटीवी के अलावा आरपीएफ के कंट्रोल रूम को अपडेट करने के लिए 5 लाख रुपए खर्च किए जाएँगे। कंट्रोल रूम में डेटा लॉगर इंस्टॉल किया जाएगा। डेटा लॉगर की मदद से आरपीएफ की हेल्पलाइन पर आने वाले फोन को रिकॉर्ड किया जाएगा। महिला आरपीएफ को बैरक दिया जाएगा। वेस्टर्न रेलवे के जोगेश्वरी स्टेशन के पास भविष्य में 100 लोगों के लिए बैरक तैयार किया जा रहा है। Senior divisional security commissioner Anand Vijay Jha के अनुसार महिला की सुरक्षा को मज़बूत करने के लिए निर्भया फंड का इस्तेमाल किया जा रहा है और इसके लिए फंड का आवंटन हो चुका है। और इसी फंड की मदद से वेस्टर्न रेलवे मुंबई डिवीजन में महिला आरपीएफ के लिए बैरक बनाने की मंजूरी दे चुकी है और इस पर तीन करोड़ रुपए खर्च किए जाएँगे। तो कुल मिलाकर हम अपने तमाम दर्शकों को बता दें, एक आर्थिक राजधानी मुंबई से एक और खबर निकल कर आ रही है। कांदिवली पूर्व के दामूपाड़ा में जिस तरीके से आगजनी की घटना हुई थी और कई लोग बेघर हो गए, उसके बाद राज्य सरकार ने उन्हें पच्चीस हजार रुपए की मदद करने की घोषणा की है। दामूनगर के घायलों के इलाज का पूरा खर्च भी उठाएगी महाराष्ट्र सरकार। तीन हजार आठ सौ रुपए की मदद पहले थी, लेकिन अब अग्निकांड प्रभावितों को मिलेगी पच्चीस हजार रुपए की मदद। कांदिवली के दामूनगर अग्निकांड के प्रभावित झोपड़े, झोपड़े वालों को सरकार ने पच्चीस हजार रुपए आर्थिक मदद देने का फैसला किया है और मुख्यमंत्री ने यह घोषणा बुधवार को सत्र के आखिरी दिन विधानसभा में की। उन्होंने ये भी ऐलान किया कि झोपड़पट्टी में लगी आग में झुलसे और घायल लोगों के इलाज का पूरा खर्च उठाएगी महाराष्ट्र सरकार। आपको बता दें कि दामूनगर अग्निकांड की घटना पर विधानसभा में ध्यानाकर्षण प्रस्ताव के तहत शिवसेना के प्रकाश सुर्वे, सुनील प्रभु, भारतीय जनता पार्टी के मुंबई अध्यक्ष और विधायक आशीष शेलार, योगेश सागर, कांग्रेस की वर्षा गायकवाड़ और एनसीपी के छगन भुजबल समेत कई अन्य विधायकों ने पच्चीस हजार रुपए राहत राशि देने के अलावा झोपड़े वालों का उसी जगह पुनर्वसन करने की मांग राज्य सरकार से की है। तो कुल मिलाकर अब मामला दामूनगर का, मिलेगी राहत लोगों को और पुनर्वास भी उसी जगह पर किया जाएगा। इसके अलावा किंग खान से जुड़ी एक खबर है जो आज के मुख्य पृष्ठ की खबर बनी है। फिल्म दिलवाले रिलीज होने के ठीक पहले बॉलीवुड एक्टर शाहरुख खान ने असहिष्णुता के बयान पर माफी मांगी, लेकिन अब उन्होंने फिर बयान बदल दिया है। उन्होंने कोलकाता में मीडिया से कहा कि मेरे बयान को गलत तरीके से पेश किया गया, मैंने ऐसा कुछ भी नहीं कहा था जिसके लिए मुझे माफी मांगनी चाहिए। मैं जो भी कहना चाहता हूं कहता हूं। इनमें से बहुत सी बातों को गलत तरीके से पेश किया जाता है। शाहरुख खान ने करीब एक महीने पहले अपने पचासवें जन्मदिन के में ये कहा था कि मुझे लगता है कि देश में असहिष्णुता बढ़ रही है। तो ये एक बार फिर से मामला शाहरुख खान का। तो कई खबरें हमने आपको दिखाई, कई खबरें छूट रही हैं और कई खबरों को हमने विस्तार में जाके आपको बताने का प्रयास किया। बहरहाल हमारा ये सिलसिला बदस्तूर जारी रहेगा। कल हाजिर होंगे इसी समय इसी चैनल पर तमाम अखबारों की सुर्खियों को लेकर। तब तक के लिए दीजिए मुझे इजाजत, लेकिन जाते जाते छोड़ जाते हैं आपको आज के सुविचार पर। अपने बच्चों को अमीर होने की शिक्षा ना दें, बल्कि खुश रहने के संस्कार दें। इससे जब वो बड़े हो जाएँगे तो हमेशा वस्तुओं की कद्र करेंगे, ना कि उनकी कीमत।
चैनल वन, हर खबरों में धड़कती है देश की धड़कन, देश का तेजी से बढ़ने वाला आपका।